दोस्तों, स्वागत है आपका। हम बात करने वाले हैं, मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत और हम बात करेंगे ईओआरओ एग्जाम की दृष्टि से। हम टैक्स की बात कर रहे हैं, टैक्स किस तरह से बनता है, हमने बात करी टैक्स पर किस किस को छूट मिलती है और टैक्स बनता किस किस तरीके से, कैसे टैक्स लगता है, किन का किस हिसाब से लगता है, पिछले वीडियो में देखा। अब देखते हैं कि जो टैक्स पर जो टैक्स जमा करवाते हैं उसको छूट किस प्रकार से मिलती है, ठीक है ना। पेनल्टी 115 की बात अपने कर ली, ठीक है ना। अब बात करें आगे, देखिएगा एक अप्रैल से ये छूट की बात करें ना, छूट किस प्रकार से मिलेगी, किस प्रकार से होगा। देखिए एक अप्रैल से 30 जून तक जमा करवाने पर दिए गए टैक्स में 10 प्रतिशत की छूट मिलेगी। अगर आपने एक अप्रैल से 30 जून के मध्य टैक्स जमा करा दिया तो आपको टोटल जो अमाउंट होगा उसका 10 परसेंट छूट मिल जाएगी, ठीक है। अगर आप एक जुलाई से 30 सितंबर तक करवाते हैं, एक जुलाई से 30 सितंबर तो आपको पाँच परसेंट की छूट दी जाएगी, पाँच परसेंट की छूट दी जाएगी। तीस सितंबर के बाद कोई छूट नहीं दी जाती है, तीस सितंबर के बाद कोई छूट नहीं होती। ये अलग बात है कि सरकार स्पेशली अलग से अनाउंसमेंट कर दे, वो अलग बात रहती है, लेकिन ऑफिशियली तीस सितंबर के बाद कोई छूट नहीं दी जाती। ऐसी भूमि जिनकी स्वामी महिला है, महिला है, महिला के नाम प्रॉपर्टी है, तो उन्हें उन्हें कर में दस प्रतिशत छूट दी जाएगी। दस परसेंट छूट एक्स्ट्रा है, याद रखिएगा। यानी कि दस परसेंट कहाँ कहाँ जुड़ जाएगी ये देखो, ऑलरेडी यहाँ अगर एक एक अप्रैल से तीस जून तक करवाते हैं तो दस परसेंट तो ये छूट और दस परसेंट महिला के हिसाब से बीस परसेंट की छूट हो जाती है, ठीक है। और अगर ये एक जुलाई से तीस सितंबर तक करवाते हैं तो पांच परसेंट तो ये छूट और दस परसेंट महिला की यानी पंद्रह परसेंट मिल जाएगी इन्हें, ठीक है ना, एक्स्ट्रा मिलती है, याद रखिएगा, अतिरिक्त मिलेगी इनको, ठीक है ना। महिला एक अक्टूबर से इकतीस मार्च तक जमा कराने पर कोई छूट नहीं दी जाएगी। एक एक अक्टूबर से इकतीस मार्च तक अगर जमा कराते हैं तो इसमें कोई छूट नहीं मिलेगी, ठीक है। इकतीस मार्च तक उक्त कर की राशि जमा नहीं कराने पर राजस्थान नगर पालिका नगरीय विकास कर नियम 2016 के अनुसार शास्ति शास्ति वसूलनी होगी, यानी जिस तरीके से वसूल करेगा, डिमांड नोटिस बनाएगा, कुर्की करेगा, वो करेगा, ठीक है ना, ठीक है। अब बात करें नगरीय भूमि भवनों पर कर के निर्धारण है तो किसी भी भूमि भवन के उपयोग का निर्धारण निम्न अनुसार किया जाएगा। निम्नांकित सूची केवल भूमि एवं भवन की प्रकृति निर्धारण कर निर्धारण के लिए उपयोग हेतु मान्य होगी, ठीक है ना। अब देखते हैं किस प्रकार होगा, कौन कौन सी मात्रा। अब अगर अपन मान रहे हैं रेजिडेंशियल यानी आवासीय मान रहे हैं तो आवासीय में कौन कौन सा आएगा, फार्म हाउस आएगा, स्वतंत्र आवास आएगा, फ्लैट्स आएंगे, ग्रुप हाउसिंग के एवं ऐसे समस्त परिसर जिन्हें केवल आवासीय प्रयोग में लिया जा रहा है तथा guest house, paying guest hostel, ये रेजिडेंशियल में आने वाले हैं, याद रखिएगा। इंडस्ट्रियल में यानी कि कमर्शियल में, सॉरी कमर्शियल में कौन कौन सा आएगा, ऐसे समस्त परिसर जिनमें व्यावसायिक गतिविधियां संचालित है, जिनमें सभी प्रकार के थोक या खुदरा दुकानें, शोरूम, गोदाम, वर्कशॉप, सिनेमा, ये कमर्शियल में आएगा। मल्टीप्लेक्स, वाणिज्य व्यापार, restaurant, cafeteria, bar, banquet hall जो होटल परिसर में संचालित नहीं है, मैरिज गार्डन, ये सारे कमर्शियल में आएँगे, ठीक है। उसके बाद इंस्टीट्यूशन की बात करें, यानी संस्थान, संस्थानिक भवन में कौन कौन से आएँगे? समस्त शैक्षणिक संस्थान, समस्त अस्पताल एवं रोग निदान केंद्र, संग्रहालय, कला दीर्घा, प्लेनेटोरियम, महिला सदन, समाज, समुदाय द्वारा संचालित एवं राजस्थान आवासन मंडल प्राधिकरण, नगर विकास न्यास द्वारा संचालित सामुदायिक केंद्र, स्थायी व्यापार मेला, योग एवं साधना केंद्र, प्राकृतिक चिकित्सालय, सामाजिक सांस्कृतिक केंद्र, टेलीफोन एक्सचेंज, डाकघर, तारघर, निजी कोरियर सेवा, दूरदर्शन केंद्र, आकाशवाणी आकाशवाणी दूरसंचार tower station, gas booking supply, मनोरंजन क्लब, धर्मशाला, कोचिंग सेंटर, भारत सरकार, राज्य सरकार की परिसंपत्तियाँ, इनके अधीन समस्त सार्वजनिक उपक्रम, कंपनियाँ, निगम बोर्ड के कार्यालय, आवास, गोदाम एवं अन्य परिसंपत्तियाँ इंस्टीट्यूशन में आएगी, ठीक है। आगे देखें इंडस्ट्री, ये आगे है इंडस्ट्रियल औद्योगिक। इसमें बात करें सभी प्रकार के उद्योग जो औद्योगिक प्रक्रिया से जुड़े हुए हैं, राजस्थान सरकार के वे उद्योग विभाग में औद्योगिक इकाई के रूप में रजिस्टर्ड हैं। इसके अतिरिक्त सभी प्रकार के होटल, होटल परिसर में संचालित रेस्टोरेंट, कैफेटेरिया, बैंकेट हॉल भी इसमें सम्मिलित है, ठीक है। ये बात थी। अब देखते हैं और नगरीय नगरीय उक्त नगरीय निकाय उक्त कर की वसूली स्वयं अपने संसाधनों से कर सकेंगे। किसी एजेंसी को रिकॉर्ड संधारित करने, प्रमाणित दस्तावेज के आधार पर संशोधित करने, मांग पत्र जारी करने, सर्वे करने, अन्य संबंधित कार्य नगर पालिका अधीन रहते हुए किए जाने का अधिकृत कर सकेगी, यानी ठेका देने की बात इसमें करी गई है। नगर निकायों को उक्त कर करदाता सीधे जमा कर सकता है। वो क्रेडिट कार्ड, इंटरनेट, बैंक खाता ऑनलाइन प्रक्रिया द्वारा जमा करवा सकता है। नगरीय विकास कर का निर्धारण मौके पर भूमि के वास्तविक उपयोग के आधार पर किया जाता है और वहीं कर देना होता है, यानी कि आपकी ऑफिशियली रजिस्टर्ड रजिस्टर्ड में कितनी है वो कोई मतलब नहीं है, लेकिन आपकी मौके पर जमीन जो आएगी, जो आएगा प्रॉपर्टी जो आएगी उस पर टैक्स लगेगा। नगरीय विकास कर की गणना भूमि भवन के उपयोग के आधार पर की जाती है। यदि भूमि भवनों के प्रकृति उपयोग की श्रेणी के संबंध कोई विवाद उत्पन्न होता है तो उक्त विवाद का अंतिम निर्णय स्वायत्त शासन विभाग द्वारा किया जाएगा। ये सूचना एक अप्रैल 2016 से प्रभावी हुई थी, ठीक है। तो ये जानकारी कैसी लगी यूआरओ को लेकर बड़ी महत्वपूर्ण है, रिवेन्यू को लेकर, टैक्स को लेकर। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार।